ये लड़का था अस्ती मोगली, भीडियों के बीच हुआ था बड़ा, खाता था कच्चा मास, आती थी सिर्फ जानवरों की भाशा महान लेखक, रुडियाड, किपलिंग की किताब The Jungle Book तो आपने जरूर पड़ी होगी इस किताब पर कई फिल्में बन चुकी हैं, जिसमें एक बच्चा जंगली बन कर बड़ा होता है और जानवरों के बीच रहता है उसका नाम रहता है मूगली, उसे भेडियों का जुंट पालता है, अगर आप सोच रहे होंगे कि ये कालपनिक किरदार है और ऐसा होना नामूंकिन है तो आप पूरी तरह से गलत है भारते में सालों पहले असल में एक लड़का था जिसका रियल लाइफ मूगली था और उसकी कहानी से प्रेड़ना लेकर उडियार किपलिंग ने इस महान किताब की रचना की थी उस शक्स का नाम था दीना सनीचर इस व्यक्ति की कहानी बेहत हैरान करने वाली है दीना सनीचर को बुलंद शहर के जंगलों में पकड़ा गया था दीना सनीचर के जिंदगी फिल्म वाले मोगली जितनी आसान और रोमान चक नहीं थी उसे काफी संगर्श करना पड़ा वैं 1800 के दशक में पैदा हुआ था रिपोर्ट्स के अनुसार उत्तर परदेश के बुलंद शहर में अंग्रेश शिकारियों ने उसे साल अठासो सरसट में पकड़ा था उन्हें जंगल में एक लड़का दिखा जो भेडियों के साथ जंगल के चक्कर लगा रहा था हैरानी की बात ये थी कि वो अपने दोनों हाथ और पैरों के सारे चल रहा था उन्होंने बच्चे का पीछा किया तो वो एक भेडिया गुफा में घुच गए शिकारियों ने गुफा में आग लगा दी जिसकी वैसे उन्हें बाहर निकलना पड़ा बाहर आते ही भेडियों को गोली मार दी गई और बच्चे को पकड़ लिया गया उसे इनसान के बीच ले जाने की योजना शिकारियों ने बनाई दीना सनीचर की मौत टी बी से हुई थी खाता था कच्चा मास जिस वक्त बच्चे को पकड़ा गया उस वक्त उसकी उम्र 6 साल के करीब थी उसे आगरा के एक अनाथाले में भरती करा दिया गया समस्या ये थी कि बच्चे को इनसानी भाशा नहीं आती थी और इनसानों के साथ वो नहीं रहा था इसलिए उसका कुछ नाम भी नहीं था अनाथाले में लोगों ने उसे नाम दिया दीना सनीचर सनीचर इसलिए क्योंकि वो शनिवार के दिन अनाथाले में आया था बच्चे को लिखना बोलना सिखाया गया पर वो नहीं सीख पाया हाला कि वो सर्फ जानवरों की तरह ही आवाजे निकालता था उसके बावजूद उसने दो पैर पर चलना सीख लिया शूशू में उसे कपड़े पहनना अच्छा नहीं लगता था पकावा खाना भी वो नहीं खाना चाता था क्योंकि उसने हमेशा कच्चा मास ही खाया था 29 साल में हो गई मौत कई रिपोर्ट्स ने बताया कि वो प्लेट से खाना तो सीख गया था पर उसके बावजूद हमेशा खाने को सूंग कर खाता था अनाथाले में उसकी दोस्ती एक और जंगली लड़के से हो गई और इंसानों से जुड़ी एक चीज उसने मन से सीखी और वो था धुमरपान उस दूसरे लड़के के कारण दीना सनीचर को धुमरपान की ऐसी लत लग गई कि उसे टीवी हो गया जिसकी वज़े से उसकी मौश सिर्फ 29 साल के उमर में हो गई दीना सनीचर के साथ भारत में कई ऐसे मामले आए जिसमें बच्चे जंगली जानवरों के साथ पले बड़े थे भारत में भी ऐसे ही कई मामले सामने आ चुके हैं